Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। यहाँ पर हम चैप्टर 5 का एक्सरसाइज 5.3 पढ़ने जा रहे हैं। चैप्टर 5 हमारा डेटा हैंडलिंग है, जहाँ पे हम ऑलरेडी 5.1 एंड 5.2 कवर अप कर चुके हैं। ठीक है, तो अब आज मैं आपको 5.3 जहाँ पे मैं आपको प्रोबेबिलिटी पढ़ाने वाली हूँ। So this is me Bharti, I am your maths teacher. I am back again with new exercise that is 5.3। तो चलिए फटाफट से आज की एक्सरसाइज हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। So let's begin. तो यहाँ पे आज हम सीखने वाले हैं चांस एंड प्रोबेबिलिटी। अब चांस एंड प्रोबेबिलिटी क्या होता है? चांसेस, जो चांस आती है, जैसे कि आप लोगों ने भी आ, कभी ना कभी ऐसे टॉस करने वाले गेम्स खेले होंगे, लूडो प्ले किया होगा, ऐसी बहुत सारी चीज़ें प्ले की होगी, जैसे कार्ड्स हैं और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसमें चांसेस आते हैं। ठीक है, प्रोबेबिलिटी होती है, किसी भी चीज़ के आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, या जैसे कि हम टॉस करते हैं टू कॉइन्स को तो हेड और टेल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है। ऐसी कई तरह की चीज़ें होती हैं जिसमें प्रोबेबिलिटी के चांसेस होते हैं। प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या होता है? आइदर this और दिस, और हम उस चीज़ को बता नहीं सकते। ठीक है, सपोज आपके और मेरे बीच में हेड और टेल का कंपटीशन हो रहा है, that means आपको चाहिए हेड और मुझे चाहिए टेल। ठीक है, तो मैं अब हम हमारी किसकी चांस आएगी, आपकी आएगी या मेरी आएगी, किसी भी गेम को स्टार्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, टॉस करेंगे। और जैसे ही हम टॉस करेंगे तो जो हमारा कॉइन है वो जैसे ही फॉल डाउन होगा तो हम देखेंगे कि उसमें हेड आया या टेल आया। अब ये बात ना आपको पता है ना मुझे पता है, पहले से ये बात हम दोनों में से किसी को नहीं पता होगी कि हेड आएगा कि टेल आएगा। ठीक है, तो दोनों में से किस चीज़ के आने की क्या प्रोबेबिलिटी है वो हम यहाँ पे आज सीखेंगे। ठीक है, तो चलो आज की वीडियो हम यहीं पे स्टार्ट कर रहे हैं। तो इंट्रोडक्शन है प्रोबेबिलिटी का। <clears throat> Getting a result, किसी भी रिजल्ट आने की प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है। ठीक है, you might have seen that before a cricket match start, आप लोगों ने भी देखा होगा कि जब क्रिकेट मैच स्टार्ट होता है तो सपोज दो टीमें होती है, एक है इंडिया और दूसरी है पाकिस्तान। ठीक है, अब दोनों में से किसको पहले बैटिंग करना है और किसको पहले बॉलिंग करना है, ये बात कैसे पता चलेगी? तो हम लोग क्या करते हैं, आप लोगों ने देखा होगा कि जो कैप्टन्स होते हैं, captains of two team go out to toss a coin.
So which team will bat first, किस टीम को पहली बैट मिलेगी, तो ये वाली बात हमें टॉस करके पता चलेगी, ठीक है। तो जो कैप्टन्स होंगे दोनों टीम के, इंडिया और पाकिस्तान के, वो दोनों कैप्टन सामने आएँगे और उनके सामने क्या होगा, एक कॉइन लाया जाएगा, कॉइन को टॉस करेंगे और टॉस करने के बाद जिसका पहले हेड आ जाएगा वो टीम पहले बैटिंग या बॉलिंग जो भी उन्हें लेना है वो करेंगे, मतलब डिसीजन उनका होगा, ठीक है। तो ये आपने हमेशा देखा होगा मैच के केसेस में, है ना, देखा है ना क्रिकेट मैच के केस में। What are the possible result you get when a coin is tossed, बताओ क्या रिजल्ट आता है? ऑफ कोर्स हेड और टेल, ठीक है। Imagine that you are the captain of one team and your friend is the captain of other team. You toss a coin and ask your friend to make the call. Can you control the result of the toss? क्या आप रिजल्ट टॉस का कंट्रोल कर सकते हो? Can you get a head if you want one और tail if you want that? No, that is not possible. Such an experiment is called random experiment. इस टाइप के जो एक्सपेरिमेंट होते हैं टेल और हेड आने वाले, इनको हम कहते हैं रैंडम एक्सपेरिमेंट, जिसमें कुछ भी आ सकता है, मतलब जो हमारे कंट्रोल में नहीं है। It's only depend upon probability, ठीक है। हेड और tail are the two outcomes of this experiment. Okay, moving on next. <clears throat> Try this. If you try to start a scooter, what are the possible outcomes? अगर आप स्कूटर को स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हो तो पॉसिबल आउटकम्स क्या होंगे? आइदर स्कूटर ऑन होगी और स्कूटर ऑन नहीं होगी, मतलब या तो ऑन होगी या नॉट, ठीक है। तो ये दो पॉसिबल आउटकम्स होंगे, एक तो ऑन हो जाएगी या हम इसे कह सकते हैं कि स्टार्ट हो जाएगी और या नहीं होगी, ठीक है। तो ये दो पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं, इन्हें हम कहेंगे these are the possible outcomes. क्या होते हैं आउटकम्स? आउटकम्स वो होते हैं जो रिजल्ट होता है एक्चुअल में किसी भी चीज का, ठीक है। When a die is thrown, what are the six possible outcomes? अब बताओ जब एक डाई को हम थ्रो करते हैं तो सिक्स पॉसिबल आउटकम्स कौन-कौन से होते हैं, ये हमें बताना है। सो, uh, डाई को थ्रो, जो हमारा डाइज होता है, ठीक है, उसको थ्रो करने की कितनी सारी पॉसिबिलिटीज होती हैं बताओ मुझे। तो एक तो होता है, अ, एक साइड होता है वन, फिर इधर होता है टू, थ्री, फिर नीचे फोर, इस तरफ फाइव और पीछे साइड सिक्स, ठीक है। तो वन टू सिक्स जो है वो पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं, ठीक है। Moving on next slide. When you spin the wheel shown, What are the possible outcomes? List them. Outcomes here means the sector at which pointer start. ठीक है, तो अगर आप इस व्हील को रोटेट करते हो, ठीक है, स्पिन करते हो, तो कितने पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं? या तो जो आपकी पॉइंटर होगी वो ए पे आएगी, या फिर बी में, या फिर सी में। ठीक है, तो these are the possible outcomes of this. ठीक है, you have a bag with 5 identical balls of different colors. You are to pull out, draw a ball without looking at it. List the possible outcomes. ठीक है, तो देखो अगर आपको बॉल्स निकालने हैं तो, अ, बॉल निकालने की पॉसिबल आउटकम्स क्या होंगी? या तो आपके पास एक बार में रेड बॉल आएगी, आइदर आपके पास ब्लू बॉल आएगी, आइदर ग्रे बॉल और वॉलेट और वाइट। ठीक है, तो these all are the possible outcomes of the, uh, drawing ball from the bag. ठीक है, moving on next, equally likely outcomes. अब ऐसे आउटकम्स जो इक्वली होते हैं, लाइकली होते हैं, सेम होते हैं। A coin is tossed several times and number of times we get head or tail is noted. Let us look at the result sheet where we keep on increasing the tosses. ठीक है, number of tosses, suppose 50 times toss किया है तो क्या-क्या पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं, कितने हो सकते हैं, मतलब आउटकम सेम हो सकते हैं कि नहीं। ठीक है, तो देखो यहाँ पे टेली मार्क्स ऑफ हेड है, हेड के टेली मार्क्स हैं मतलब 1 2 3 4 5 और यहाँ आ गया 27, मतलब अगर 50 टाइम्स आपने किसी कॉइन को टॉस किया है तो 27 हेड आए और 23 टेल आए। ठीक है, इनको टेली मार्क्स में यहाँ पे राइट it down किया है। ठीक है, याद है ना टेली मार्क्स कैसे होते हैं? 1 के लिए हम ऐसा लिखते हैं, 2 के लिए दिस, 3 के लिए this and 4 के लिए 1 2 3 4 and for 5 1 2 3 4 and this. ठीक है, these are the, uh, tally marks. ठीक है, these are the tally marks. Okay, so अब यहाँ पे देखो अगर नंबर ऑफ टॉसेस 60 टाइम्स है तो 28 टाइम्स हेड आया, 32 टाइम्स टेल, मतलब कितनी भी टाइम हेड आए कितनी भी टाइम टेल आए उनको टेली मार्क्स में रिप्रेजेंट करना। मतलब ये क्या है, सेवरल टाइम अगर हमने टॉस किया है तो number of times we get head and we get tail. ठीक है, तो ये आपके इक्वली या लाइकली आउटकम्स हैं। Moving on next, linking chances to probability. अब प्रोबेबिलिटी से लिंकिंग चांसेस क्या-क्या हो सकते हैं वो हम यहाँ पे देखते हैं। Consider the experiment of tossing a coin. हम किसी कॉइन को टॉस कर रहे हैं तो उस एक्सपेरिमेंट को हम ऑब्जर्व करते हैं। What are the outcomes, क्या-क्या आउटकम्स हो सकते हैं कॉइन को टॉस करने के। There are only two outcomes, या तो आइदर क्या आएगा, हेड आएगा, ठीक है, या फिर आएगा आपका टेल। ठीक है, टेल या हेड आने की प्रोबेबिलिटी, मतलब एक आउटकम ये होगा और दूसरा आउटकम ये होगा, मतलब सिर्फ टू आउटकम्स होंगे। ठीक है, Both the outcome are equally likely. दोनों की आने की प्रोबेबिलिटी इक्वली होगी, लाइकली होगी। Likelihood of getting head is 1 out of 2 outcomes. ठीक है, मतलब अगर मैंने कहा कि हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, आउटकम्स कितना होगा, means head is one of the outcomes, तो हेड कैसे आएगा? तो अगर किसी चीज के दो आउटकम्स हैं तो एक उसका आने की प्रोबेबिलिटी होगी, तो हम क्या बोल सकते हैं, हाफ, मतलब आधा चांस है कि आउटकम्स आएगा और आधा चांस है कि क्या आएगा, टेल आएगा, और आधा चांस है कि क्या आएगा, हेड आएगा। ठीक है, in other words we say that the probability of getting a head is 1/2। मतलब कॉइन से अगर हमें हेड चाहिए तो उसके आने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, 1/2। क्यों? क्योंकि टोटल आउटकम्स कितने होंगे आपके, 2 होंगे, और हेड तो एक ही होता है, तो हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 1। तो इसीलिए हम क्या बोलेंगे कि हेड आने की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो 1/2 होगी। ठीक है, what is the probability of getting tail? तो सेम, क्योंकि टेल भी एक ही होता है और टोटल आउटकम्स हैं 2, तो टेल आने की प्रोबेबिलिटी भी क्या होगी, 1/2। ठीक है, now take an example of throwing die marked with 1 2 3 4 5 6 on its faces, one number on one face. If you throw it once, what are the outcomes? The outcomes are 1 2 3 4 5 6. Thus there are 6 equally likely outcomes. ठीक है, अब अगर मैं आपसे कहती हूँ कि what is the probability of getting 2, तो 2 आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? तो यहाँ पे हमें क्या करना है, क्योंकि डाइस में 1 से लेके 6 तक नंबर्स लिखे हुए हैं। ठीक है, अब मैंने कहा कि 2 आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो 2 आपके डाइस में कितनी बार आता है, सिर्फ एक ही बार आता है। ठीक है, ओनली वंस। 2 कितनी बार आता है, एक ही बार आता है। तो और टोटल आउटकम्स आपके कितने होंगे, 6 होंगे। ठीक है, तो 2 आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 1/6। ठीक है, what is the probability of getting 5, तो 5 आने की भी 1/6 होगी। What is the probability of getting the number 7, तो 7 आने की प्रोबेबिलिटी नहीं होगी। What is the probability of getting number 1 through 6, तो 1 से लेके 6 आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 6/6। ठीक है, moving on next, outcomes as events. Each outcome of an experiment or a collection of outcomes make an event. मतलब इवेंट क्या होता है, जो भी हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, सपोज हमने कॉइन वाला एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है, हमने कॉइन लिया और एक्सपेरिमेंट किया, तो जो भी हमारे आउटकम्स होते हैं किसी भी एक्सपेरिमेंट के, या फिर हमारे कलेक्शन ऑफ आउटकम्स होते हैं, जैसे 1 2 6 डाइस को जब हम थ्रो करते हैं तो 1 2 6 हमारे कलेक्शन ऑफ आउटकम्स होते हैं, मतलब कितने आउटकम्स होते हैं, 6 होते हैं। तो इस पूरे प्रोसेस को हम बोलेंगे दिस इज our event. ये एक हमारा क्या है, इवेंट है। For example, in an experiment of tossing coin, Getting a head is an event. Getting a tail is also a event. In case of throwing die, getting each of the outcomes or six is an also event. तो आपको समझ में आया कि इवेंट्स क्या होते हैं? मतलब जो भी आउटकम्स हमें आते हैं किसी भी एक्सपेरिमेंट से, वो हमारा एक इवेंट होता है। ठीक है, moving on next. Now we have example. So example, a bag has four ball, red ball, मतलब एक बैग है जिसमें कि फोर आपकी रेड बॉल्स हैं, टू आपकी येलो बॉल्स हैं। The balls are identical in all respect other than colour. That means सिर्फ बॉल्स का कलर सेम है, सॉरी uh, सिर्फ जो बॉल का कलर है वो चेंज है, बाकी सारे एक्सपेक्ट से या सारे रिस्पेक्ट से बॉल जो है वो सेम है। दैट मीन्स शेप सेम होगा, साइज सेम होगा और बस बॉल का वेट भी सेम होगा, लेकिन बॉल का जो कलर है एक का रेड है और एक का येलो है। मतलब फोर बॉल्स कौन से कलर की हैं आपकी? फोर बॉल्स आपकी रेड कलर की हैं एंड टू बॉल्स आपकी येलो कलर की हैं। ठीक है, क्या हो रहा है? A ball is drawn from the bag. Ball को बैग से हमने निकाला। एक बैग है हमारे पास जिसमें फोर रेड बॉल्स हैं और टू येलो बॉल्स हैं, उसमें से हमने बॉल को निकाला, ड्रॉन किया। ठीक है, without looking into the bag, मतलब हम बैग के अंदर नहीं देख रहे हैं, हम बस ऐसे हाथ अंदर डाल के बॉल को पुल आउट कर रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं। हमने नहीं देखा कि हम कौन सी कलर की बॉल निकाल रहे हैं, सिर्फ रैंडमली हमने हैंड डाला और निकाला। ठीक है, what is the probability of getting red ball? Red ball आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? It is more और less than getting a yellow ball, और ये ज़्यादा होगी कि कम होगी येलो बॉल से, ये भी हमें बताना है। ठीक है, so now we have solution. अब हम सॉल्यूशन देखते हैं। There are in all four plus two, that means six outcomes. Total outcomes कितने होंगे? फोर प्लस टू सिक्स होंगे। क्यों? क्योंकि फोर हमारी रेड बॉल है और टू हमारी येलो बॉल है, तो टोटल आउटकम्स कितने होंगे हमारे? सिक्स होंगे। ठीक है, of the event getting a red ball consist of four outcomes. अब रेड बॉल आने के कितने आउटकम्स हो सकते हैं? ओनली फोर आउटकम्स हो सकते हैं। ठीक है, why? Therefore the probability of getting red ball is four by six, क्योंकि टोटल आउटकम्स हमारे सिक्स हैं और रेड बॉल आने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो सकती है? फोर बाय सिक्स। ठीक है, तो अगर ये कैंसिल होता है तो ये हो जाएगा हमारा टू बाय थ्री। तो हम कह सकते हैं two by three is the probability of getting red ball. ठीक है, in the same way probability of getting yellow ball. अब येलो बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? टोटल आउटकम्स आपके कितने हैं? सिक्स, और येलो बॉल्स कितनी है आपकी? टू, तो ये कितना हो जाएगा? वन बाय थ्री। तो वन बाय थ्री कितनी क्या होगी प्रोबेबिलिटी होगी येलो बॉल आने की। Therefore probability of getting red ball is more than that of probability of getting yellow ball. मतलब रेड बॉल आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगी as compare to yellow ball. ठीक है, आगे आप लोगों को समझ में। So moving on next, Try these. अब हमें इसको ट्राई करना है। Suppose you spin the wheel, अगर हम इस व्हील को स्पिन करते हैं, ठीक है। अब इसमें यहाँ पे नंबर्स दिए हैं G R G R G G, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे सेक्टर्स है। So first list the number of outcomes of getting green sector and not getting a green sector on this wheel. हमें क्या करना है, आउटकम्स निकालने हैं कि ग्रीन सेक्टर कितने होंगे और not getting green sector in this wheel, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ग्रीन सेक्टर्स कितने होंगे, तो पहले हमें टोटल सेक्टर काउंट करने होंगे। तो टोटल सेक्टर कितने, 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे टोटल नंबर, यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ सेक्टर हमारे कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ सेक्टर है हमारे 8, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7 8। अब ग्रीन सेक्टर कितने हैं, तो 1 2 3 4 5, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे जो ग्रीन सेक्टर है वो कितने हैं, तो ग्रीन सेक्टर है हमारे 5, ठीक है। ये हमारे ग्रीन सेक्टर्स है। और रेड कितने हैं, 3। तो हम बोलेंगे कि हमारे यहाँ पे नेक्स्ट रेड सेक्टर कितने हैं, तो रेड सेक्टर है 3। अब क्वेश्चन है list the number of outcomes of getting a green sector. तो हमें क्या करना है, ग्रीन सेक्टर आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो हमें बतानी है। तो क्या होगी प्रोबेबिलिटी, ग्रीन सेक्टर आने की प्रोबेबिलिटी, तो हम देखेंगे ग्रीन सेक्टर, सो कितना हो जाएगा ग्रीन सेक्टर आने के आउटकम्स की प्रोबेबिलिटी। तो यहाँ पे आपके टोटल आउटकम्स कितने हैं, 8, और ग्रीन कितने हैं, 5, तो ये हो जाएँगे आपके 5/8। अब नेक्स्ट क्या है, and not getting a green sector on this wheel. अब ग्रीन सेक्टर नहीं आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, तो नहीं आने की मतलब 1 2 3, क्योंकि जब रेड सेक्टर आएँगे तभी तो नहीं होंगे ना, तो हम क्या बोलेंगे, नहीं आने की probability not getting a green, तो हम लिखेंगे नॉट गेटिंग ग्रीन सेक्टर कितने हो जाएँगे हमारे, 3/8, ठीक है। Next find the probability of getting a green sector. अब ग्रीन सेक्टर आने की प्रोबेबिलिटी हमारी कितनी होगी, 5/8, जो हमने यहाँ पे निकाल लिया है। Find the probability of not getting green sector, नहीं आने की प्रोबेबिलिटी हमारी कितनी होगी, तो वो हो जाएगी हमारी 3/8, ठीक है। आगे समझ में, moving on next. So chance and probability related to real life. अब रियल लाइफ में जो चांस होते हैं, प्रोबेबिलिटी होती है, उसका क्या यूज होता है, क्या है वो, वो हम यहाँ पे समझते हैं। We talked about the chance that it rains just on the day when we do not carry a raincoat. <clears throat> What could you say about the chance in terms of probability? Could it be 1 in 10 days during rainy season? The probability that it rains is then 1 by 10. ठीक है? The probability that it does not rain 9 by 10.
That means कि अगर हम किसी दिन घर से बाहर निकलते हैं और हम रेनकोट नहीं लेके जाते हैं, ठीक है, तो बारिश होने के क्या चांस होंगे और नहीं होंगे। तो चांस होंगे मतलब कितने, वन बाय टेन जो होंगे वो बारिश होने के चांस होंगे, और नहीं होने के कितने होंगे, nine by ten. Assuming, assuming raining or not raining on the day are equally likely, the use of probability is made in various cases in real life. ठीक है, that means one by ten जो चांस होंगे वो प्रोबेबिलिटी होगी रेन होने के, एंड नाइन बाय टेन जो चांस होंगे वो क्या हो जाएँगे, नहीं होने के होंगे। तो this is the example of real life. ठीक है, now we have exercise here 5.3. So very first question is list the outcomes you can see in these experiment. ठीक है, आपको देखना है, आउटकम्स निकालने हैं कि इस एक्सपेरिमेंट में कितने आउटकम्स होंगे। तो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या करना है, स्पिनिंग, सॉरी, स्पिनिंग ए व्हील। ठीक है, सो we have, हमें क्या करना है यहाँ पे, स्पिनिंग अ व्हील। अब इस व्हील को स्पिनिंग करना है, बट हमें बताना है स्पिन करने के बाद उसमें आउटकम्स कितने होंगे। तो हमें बताना है आउटकम्स कितने होंगे, ए बी सी डी और ए। मतलब नंबर ऑफ आउटकम्स कितने हो गए, 1 2 3 4 5, कितने हो गए टोटल, 5 आउटकम्स हो गए। Now B में क्या होगा, टॉसिंग टू कॉइन्स टुगेदर। अगर हमारे पास टू कॉइन्स हैं, ठीक है, इनको अगर हम टॉस करते हैं तो क्या प्र-, और आउटकम्स क्या क्या होंगे, तो आउटकम्स होंगे हेड हेड टेल टेल। ठीक है, इतने आउटकम्स होंगे। ठीक है, moving on next, what when a die is thrown, list the outcomes of an event of getting. अगर एक डाई को थ्रो करते हैं तो ठीक है, वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है a prime number, a a prime number, ठीक है, या फिर not a prime number, या फिर अ नंबर ग्रेटर देन 5, और क्या है a number not greater than 5। So सबसे फर्स्ट है प्राइम नंबर आने के कितने आउटकम्स हो सकते हैं। तो डाइज में कितने आउटकम्स होते हैं, अ, कित-, कौन कौन से आउटकम्स होते हैं, तो आउटकम्स होते हैं 1 2 3 4 5 एंड 6। अब इसमें से प्राइम नंबर कौन कौन से हैं, तो एक है 2, फिर आपका 3, ठीक है, और है आपका 5, ये आपके प्राइम नंबर्स हैं। तो these are the outcomes of prime number. फिर इसी का जो बी वाला क्वेश्चन है, not a prime number, तो not a prime number 1 4 and 6, these are the not a prime number. फिर सेकंड क्वेश्चन का जो फर्स्ट है वहाँ पे है अ नंबर ग्रेटर देन 5, तो कितने आउटकम्स होंगे ग्रेटर देन 5, 6 बस होगा। फिर इसी का जो second a number not greater than 5, 1 2 3 4, these are the greater than Not greater than 5 तो इतने नंबर्स होंगे जो ग्रेटर देन 5 ये नहीं होगा, ठीक है। Moving on next question, that is question number 3। First, probability of a pointer stopping on D in question 1A, ठीक है। तो यहाँ पे हमको बताना है <clears throat> कि जो हमारा क्वेश्चन 1 है उसमें, अ, प्रोबेबिलिटी बतानी है of the pointer stopping on D, D पे स्टॉप होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो यहाँ पे मैं थर्ड क्वेश्चन को सॉल्व कर रही हूँ ए, ठीक है। तो देखो यहाँ पे डी कितने हैं, 1 2 3 4 5, तो 5 आउटकम्स टोटल हो जाएँगे और डी में आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 1, तो ये हो जाएगा आपका 1/5, ठीक है। सो इसका आंसर हो जाएगा आपका 1/5। Moving on next, probability of getting an ace from a well shuffled deck of 52 playing card, ठीक है। तो पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि कितने एस होते हैं, टोटल 4 एस होते हैं, ठीक है। अ, किसमें, डेक ऑफ कार्ड में। तो एस आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो टोटल आउटकम्स आपके कितने हो जाएँगे, टोटल आउटकम्स हैं आपके 52, ठीक है, और एस कितने होते हैं आपके 4, तो कितना हो जाएगा, आ, जो आपकी प्रोबेबिलिटी है, probability of getting an ace कितने हो जाएँगे, 4/52। कितना हो जाएगा 4/52 बताओ मुझे, तो ये हो जाएगा आपका 1/14, ठीक है, 1/14 हो जाएगा। Next question, C question, probability of getting a red apple, इसमें से रेड एप्पल आने की प्रोबेबिलिटी कितनी, तो पहले रेड एप्पल काउंट कर लो, 1 2 3 4। तो सबसे पहले टोटल एप्पल कितने हैं, टोटल एप्पल कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7, टोटल एप्पल 7 है। रेड एप्पल कितने हैं, तो रेड एप्पल काउंट करो तो 4 है रेड एप्पल, ठीक है। अब हमें बताना है कि probability of getting red apple, हमें रेड एप्पल की प्रोबेबिलिटी बतानी है, ठीक है। तो रेड एप्पल की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी आपकी, 4/7, ठीक है, आ रहा है समझ में। Moving on next question, that is question number 4। Number 1 to 10 are written on 10 separate slips, ठीक है। आपके पास 10 सेपरेट स्लिप्स हैं, उसमें आपके पास नंबर्स रिटन है 1 टू 10, ठीक है, केप्ट इन अ बॉक्स, और एक बॉक्स के अंदर है, मतलब एक बॉक्स है उसमें बहुत सारी छोटी छोटी सी क्या है, स्ट्रिप्स हैं, ठीक है। और कितनी स्ट्रिप्स हैं, तो ये स्ट्रिप जो हैं ये हैं आपकी 1 टू टेन। किसी में वन है, किसी में टू है, किसी में थ्री, किसी में फोर, किसी में नाइन है, किसी में एट है, किसी में सेवन है, किसी में फाइव है, किसी में सिक्स है। सपोज इस टाइप का एक बॉक्स है, है ना। अब इसमें, अ, इनको सबको मिक्स कर दिया है। One slip is chosen from the box without looking into what is the probability of, इसमें से अगर आप कोई भी एक स्लिप को चूज कर रहे हो तो, और उसको बिना देखे चूज कर रहे हो, जैसे मैंने आपको बैग वाला एग्जाम्पल बताया था कि हम हाथ ऐसे डाल के बॉल को निकालते हैं तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होती है, उसको हम बोलते हैं एक हमारा जो एक्सपेरिमेंट है रैंडम एक्सपेरिमेंट, ठीक है। अगेन यहाँ पे भी वही हो रहा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है गेटिंग अ नंबर सिक्स। तो पहले हमारे, सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे कैसे, हमारे जो टोटल नंबर है वो कितने हैं, तो टोटल नंबर इज टेन, ठीक है, मतलब टोटल आउटकम्स कितने होंगे हमारे टेन, हाँ। और गेटिंग नंबर सिक्स तो कितना हो जाएगा सिक्स बाय टेन, क्योंकि टोटल आउटकम्स टेन है, तो कितने हो जाएंगे थ्री बाय फाइव। फिर सेकंड क्वेश्चन क्या है आपका, getting a number less than six. अब लेस देन सिक्स कितने नंबर्स होंगे, तो कौन कौन से होंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, इतने नंबर होंगे जो लेस देन सिक्स होंगे, ठीक है। अब getting a number less than six कितने होंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, कितने नंबर्स हो गए आपके ऐसे फाइव, और टोटल आउटकम्स कितने हैं टेन, तो ये हो जाएगा आपका वन बाय टू, ठीक है। Now moving on next question, that is question number third, getting a number greater than six, तो कितने होंगे सेवन एट नाइन एंड टेन, इतने नंबर्स आपके होंगे जो ग्रेटर देन सिक्स होंगे। टोटल आउटकम्स आपके कितने हो जाएंगे यहाँ पे, तो आपको अब निकालना है यहाँ पे getting number greater than six, तो कितने हो जाएंगे, ये हो गए आपके फोर नंबर्स और अपॉन हो गया टेन, क्योंकि टेन टोटल है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका टू बाय फाइव, ठीक है। Last getting a one digit number, सिर्फ वन डिजिट नंबर कितने होंगे, तो हो जाएगा फोर्थ क्वेश्चन में one digit number one two three four five six seven eight nine, तो कितने नंबर्स हैं टोटल नाइन है, और टोटल आउटकम्स कितने हैं टेन, तो यहाँ पे आपके getting a one digit number, getting a one digit number कितने हो जाएंगे, तो ये हो जाएंगे आपके नाइन बाय टेन, ठीक है। Moving on next question, that is question number five. If you have spinning a wheel with three green sector, one blue sector and one red sector, what is the probability of getting a green sector, what is the probability of getting non-blue sector, ठीक है। सपोज आपका ये एक व्हील है, है ना, इसमें कितने सेक्टर हैं, वन टू और ये थ्री सेक्टर है और एक ये ब्लू सेक्टर है और एक इसको मैं फिर से ड्रॉ कर लेती हूँ। ठीक है, मैं यहाँ पे सर्कल की हेल्प से इसको ड्रॉ कर लेती हूँ। So we have a this is, ठीक है, इसको मैं रफली बनाती हूँ क्योंकि हमें सेक्टर्स जो हैं वो कम बनाने हैं। ये टू हो गए, ये हो गया हमारे फाइव। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमारे पास ग्रीन, ग्रीन और ग्रीन और एक हमारा ब्लू है और एक हमारा रेड है। ठीक है, तो ये हमारा एक व्हील है, है ना। अब इसमें हमें क्या बताना है कि probability of getting a green sector, green sector आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो देखो पहले हमें टोटल सेक्टर बताने पड़ेंगे। तो total, total outcomes of spinning a wheel, total outcomes of spinning a wheel कितने हो जाएँगे, तो ये हो जाएँगे आपके फाइव। ठीक है, अब आपको क्या बताना है, आ, अब पहले तो आपको ये देखना है कि हाँ, probability, probability of getting, probability of getting a green sector, ठीक है, ग्रीन सेक्टर आने की प्रोबेबिलिटी आपको बतानी है। तो टोटल आपके फाइव हैं और ग्रीन सेक्टर कितने हैं, थ्री, तो थ्री बाय फाइव। ठीक है, अब probability of getting non blue sector, तो हमें क्या बताना है, probability of getting non blue sector. ठीक है, तो नॉन ब्लू सेक्टर को कितने होंगे आपके, ब्लू को छोड़ के सारे नॉन ब्लू हैं, तो मतलब ब्लू तो एक ही है, बाकी फाइव है, फोर है नॉन ब्लू, ये हो जाएँगे फोर बाय टोटल आउटकम्स फाइव। ठीक है, next question, find the probability of event given in question two. ठीक है, तो देखो हमारा क्वेश्चन टू क्या था, ये था। ठीक है, अब इसमें हमें क्या बताना है, find the probability of getting event in sector two. Event हमारे एक्चुअल में क्या होते हैं, आउटकम्स होते हैं ना। तो यहाँ पे हमने डाई को थ्रोन किया और list the outcome of an event. तो देखो यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यहाँ पे आपको बताना है कि इवेंट्स कितने होंगे, probability of events given in question number two. So in question number two, uh, मैं first of all I will change the colour of my pen. So here is your question number सिक्स, सिक्स में हमें बताना है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ, uh, इवेंट है ना, क्वेश्चन टू। तो सबसे पहले हमारे जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है उसमें, uh, जो हमारा जो क्वेश्चन है, हम क्वेश्चन को कॉपी पेस्ट कर लेते हैं पहले तो यहाँ पे। सो, देखो हम यहीं पे क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सॉल्व, सॉल्व, सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें इवेंट बताना है प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग। तो सबसे पहले हमें क्या बताना पड़ेगा, आउटकम्स, ठीक है। तो हमारे आउटकम्स कितने होंगे, तो outcomes of throwing, outcomes of throwing a die कितने होंगे टोटल, ये हो जाएँगे आपके वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो कितने होंगे, सिक्स आउटकम्स होंगे, ठीक है। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन, अब प्राइम नंबर आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो प्राइम नंबर आपके कितने होंगे, टू थ्री फाइव, कितने हो गए टोटल, थ्री हो गए प्राइम नंबर्स, है ना, थ्री प्राइम नंबर हो गए, ठीक है। तो इनको आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, थ्री प्राइम नंबर्स को आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, तो टोटल आउटकम थ्री बाय सिक्स हो जाएगा, तो ये हो गया आपका one by two. This is the solution of very first question. Second question, not a prime number, prime number नहीं कौन कौन से, one four six, these are the not a prime number, तो ये भी थ्री हो गए, three not a prime number. अब इनको नहीं आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, तो ये भी थ्री बाय सिक्स हो जाएगी, तो ये भी आपकी वन बाय टू हो जाएगी। फिर सेकंड क्वेश्चन का जो ए वाला है उसमें क्या हो रहा है, अ नंबर ग्रेटर देन फाइव, तो कितने नंबर है जो ग्रेटर देन फाइव है, तो एक ही नंबर है जो कि सिक्स है जो ग्रेटर देन फाइव है, तो ओनली वन नंबर है, ठीक है। तो इसको आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, आ, ये हो जाएगा टोटल आउटकम्स आपके हो जाएँगे सिक्स और वन, तो ये हो गया वन बाय सिक्स। अब लास्ट क्वेश्चन है आपका क्या, सेकंड का B, a number not greater than five, तो कितने नंबर है जो ग्रेटर देन फाइव नहीं है, तो इतने नंबर है, फोर नंबर्स हैं टोटल जो ग्रेटर देन फाइव नहीं है। तो probability not a getting not a greater than five, तो कितने हो जाएँगे टोटल आउटकम सिक्स हो जाएँगे और ये हो जाएँगे फोर, तो ये हो जाएगा आपका, अ, टू बाई थ्री, ठीक है। तो this is the solution of question number two of question number six, ठीक है। आ गया आंसर, समझ में आ गया आपको कैसे सॉल्व करना है प्रोबेबिलिटी। तो प्रोबेबिलिटी एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, उसको आप डेली लाइफ में भी यूज़ करके देख सकते हैं, लाइव एग्जाम्पल के साथ समझ सकते हैं कि प्रोबेबिलिटी क्या होती है, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे ज़रूर ज़रूर आपके क्वेश्चंस बनते हैं, तो आप इसको बहुत अच्छे से करिए, बहुत ही हेल्प करेगा नंबर इंक्रीज करने में। सो, अगर आप लोगों को कोई भी इश्यूज हैं, कुछ भी प्रॉब्लम है, कोई क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, मैं अलग से सेपरेट वीडियो बना के आपको उसको सॉल्व करवा दूंगी, ठीक है। चलिए आज की मेरी क्लास यहीं पे एंड होती है। So I am going to leaving the session now, but before leaving the session It is my humble request कि if you like my videos then please like it, and if you want more video then subscribe this channel and do share with your friends. Thank you so much. Bye bye.